ओम शान्ती, 2 जुलाई 2023 के अव्यक्त महवाक्य, रिवाइस डेट 26 जनवरी 1995, पहले एक नजर मुरली के मुख्य पोइंट्स पर, बाप दादा ने कहा, सनही तो सभी बच्चे हैं, लेकिन शक्तिशाली यथा शक्ति है, शक्तिशाली समान बच्चों को सदा सहज विजयी भव का रिटर्ण मिलता है, लेकिन सनही बच्चे यथा शक्तिशाली होने के कारण सदा सहज विजय का अनुभव नहीं कर पाते, सनही आत्माई सहयोगी जर योग देते हैं, लेकिन योग यथार्थ ना होने कारण सही योग मिलते हुए भी प्राप्ति का अनुभव नहीं कर पाते। फिर बाबा ने ब्रह्मा बाप समान बनने के लिए विशेस दो कदम सुनाए, फर्मान बर्दार और वफादार। बाबा ने कहा बाप का फर्मान है सदासर्व खजानों के वर्से में संपन्न बनना और बनाना। जैसे ब्रह्मा बाप ने चाहे रात हो चाहे दिन हो सेवा का डिरेक्षन मिला और प्रेक्टिकल किया और कर्म में सदा हांजी किया, लास्ट दिन भी समय संकल्प बच्चों प् ग्यान का खजाना याद की शक्ति और सेहन शिलता के गुण का स्वरूप ये सब खजाने लास्ट समय तक शरीर को भी भूल सेवा में प्रेक्टिकल लगा कर दिखाया तो इसको कहा जाता है फर्मान बर्दार नंबर वन बच्चा चेक करो कि आपने भी आदी से अब तक सर्व खजानों को स्वर के साथ साथ सेवा में लगाया है और लास्ट में बाबा ने कहा ब्रह्मा बाप समान ही वफादार बनो कभी भी मन से बुद्धी से संकल्प से बाप के साथ बेवफा नहीं बनना वफादार का अर्थ है सदा एक बाप दूसरा न कोई संकल्प में भी कोई व्यक्ति या वस्तू आकर्शित नहीं करे और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से मुरली का सार ब्रह्मा बाप के और दो कदम फर्मान बरदार वफादार आज बाप दादा चारों और के स्नेही और सहयोगी बच्चों को और शक्तिशाली समान बच्चों को देख रहे हैं स्नेही सभी बच्चे हैं लेकिन शक्तिशाली यथा शक्ति है स्नेही बच्चों को स्नेह का रिटर्ण पद्म गुणा स्नेह और सहयोग प्राप्त होता है शक्तिशाली समान बच्चों को सदा सहज विजय भव का रिटर्ण मिलता है मिलता सभी को है स्नेही बच्चे यथा शक्तिशाली होने के कारण सदा सहज विजे का अनुभव नहीं कर पाते कभी सहज, कभी मेहनत बाप दादा स्नेही बच्चों को भी मेहनत को सहज करने का सहयोग देते हैं क्योंकि स्नेही आत्माए सहयोगी भी रहती ही है तो सहयोग के रिटर्ण में बाप दादा सहयोग जरूर देते हैं। लेकिन योग यथार्थ ना होने कारण सहयोग मिलते भी प्राप्ति का अनुभव नहीं कर पाते। योग दवारा ही सहयोग का अनुभव होता है और शक्तिशाली समान बच्चे सदा योग युक्त हैं इसलिए सहयोग का अनुभव करते सहज विजई बन जाते हैं लेकिन बाप को दोनों ही बच्चे प्यारे हैं प्यार और सदा विजई रहने की शुब चाहना सभी बच्चों में रहती हैं लेकिन शक्ति कम होने के कारण समय पर और सर्वय शक्तियां कारे में नहीं लगा सकते बाप वर्से के अधिकार में सर्वय शक्तियों का अधिकार सभी बच्चों को देते हैं अधिकार देने में बाप दादा अंतर नहीं रखते सभी को समपूरण अधिकारी बनाते हैं लेकिन लेने में नंबरवार बन जाते हैं बाप ददा किसको special, किसको अलग tuition देते हैं क्या, नहीं देते, पढ़ाई सबकी एक है, पालना सबकी एक है, पांडवों को अलग पालना हो, शक्तियों को अलग हो, ऐसे है क्या, सबको एक जैसी पालना और पढ़ाई है, लेकिन लेने में, result में कितना अंतर हो जाता है, कहां अश्ट रतन और कहां 16,108 रतन कितना अंतर है, यह अंतर क्यों हुआ, पढ़ाई और पालना को, वर्दानों को धारन करना और कारे में लगाना, इसमें अंतर हो जाता है, कई बच्चे धारन भी कर लेते हैं, लेकिन समय प्रमान कारे में लगाना नहीं आता है, बुद्धी तक बहुत भरपूर होंगे, लेकिन कर्म में आने में फर्क पढ़ जाता है, ब्रह्मा बाप नंबर वन क्यों बना? दो कदम पहले सुनाएना, तीसरा सदा बाप, शिक्षक और सदगुरु के फर्मान भरदार बने, हर फर्मान को जी हाजिर किया, बाप का फर्मान है, सदा सर्व खजानों के वर्से में संपन्न बनना और बनाना, तो प्रतिक्स देखा कि सर्व खजाने, ज्यान, शक्तियां, गुण, स्रेष्ट समय, स्रेष्ट संकल्पों का खजाना, पहले दिन से लेकर, लास्ट दिन तक कारे में लगाया, लास्ट दि इन भी समय संकल्प बच्चों प्रति लगाया, ज्यान का खजाना, याद की शक्ति, और सहन शिल्ता के गुण का स्वरूप, ये सब खजाने, लास्ट समय तक, शरीर को भी भूल, सेवा में प्रैक्टिकल में लगा कर दिखाया, तो इसको कहा जाता है, फर्मान बर्दार न सेवा में सदा बाप समान रहो, तो आदी से लेकर अंत घडी तक, दोनों ही फर्मान प्रैक्टिकल में देखाना, सनहे की निशानी है, फोलो करना, तो चेक करो, आदी से अब तक, सर्वखजानों को स्वर के साथ साथ सेवा में लगाया है, बाप का फर्मान एक श्वास वस संकल्प, सेकिंड, व्यर्थ नहीं गवाना है, तो सारे दिन में ये फर्मान प्रैक्टिकल में लाया, वो कभी लाया, कभी नहीं लाया, अगर कभी कभी फर्मान बर्दार बने और कभी नहीं बने, तो किस लिस्ट में जाएंगे, अगर बाप दादा फर्मान बर्दार की लिस्ट निकाले तो आप किस लिस्ट में होंगे अपने को तो जानते हो ना क्योंकि आप सभी सर्वखजानों के ट्रस्टी मालिक हो तो एक संकल्प भी बिना बाप के फर्मान के यूज नहीं कर सकते हो या सोचते हो कि हम बालक मालिक हैं इसलिए व्यर्थ गवाएं या क्या भी करें इसमें बाप का क्या जाता हैं। बाप ने दे दिया अभी हिसाब क्यों लेते हैं। नहीं। आप रोज बाप के आगे कहते हो कि सब तेरा है मेरा नहीं है। कहते हो ना कि टाइम पर मेरा और टाइम पर तेरा। जब हमारा मतलब ह तो मेरा वैसे तेरा ऐसी चतुराई तो नहीं करते हो ब्रह्मा बाप को देखा अपना आराम का समय भी विचार सागर मन्थन कर बच्चों के प्रती लगाया रात्री में जाग कर बच्चों को योग की शक्ती देते रहे ये चरित्र तो सुने है ना ब्रह्मा की कहानी सुनी है ना फोलो फादर किया कि सर्फ सुन लिया सुनना अर्थात करना तो तीसरा कदम सदा जी हाजिर सदा हुजूर हाजिर और नाजिर कभी ब्रह्मा बाप से शिव बाप अलग नहीं हुए हाजिर नाजिर रहे ना बच्चे ने कहा बाबा और बाप ने कहा मीठे बच्चे, तो मन की सिती में सदा हाजिर और नाजिर अनुभव किया, सेवा में सदा जी हाजिर किया, चाहे रात हो, चाहे दिन हो, सेवा का डिरेक्शन मिला और प्रेक्टिकल किया, और कर्म में सदा हांजी किया, हांजी का पा प्यार का सबूत दिखाओ, ऐसे नहीं सोचो कि जितना बाबस से मेरा प्यार है, उतना और किसका नहीं, मेरे दिल में देख लो, क्या दिखाओं, क्या सुनाओं, बच्चे ऐसे गीत गाते हैं, लेकिन सबूत दिखाओ, सबूत है Follow Father, तो चेक करो, सिती में, सेवा में, कर्म, अर्थात संबंद संपर्क में, संबंद और संपर्क में आना ही कर्म है, तीनों में सदा follow father है, हर फर्मान सिर्फ बुद्धी तक रहता है या कर्म में भी आता है, रिजल्ट में देखा जाता है, कि अगर बुद्धी और वाणी में सो बातें रहती हैं, तो कर्म में पचास हैं, तो उन्हों को follow father कहें, अधूरी रिजल्ट वालों को follow father की लिस्ट में रखें, आप क्या समझ से हैं, वे फर्मान बर्दार हैं, कि आप आधे में राजी हैं, थ थोड़ा थोड़ा अंतर पसंद है, शुरू शुरू में माला भी बनाते थे, गोल्डन सिल्वर भी लिस्ट निकालते थे, तो अभी फिर से लिस्ट निकाले, कि सिल्वर में नाम देखकर कौपर बन जाएंगे, समय की सूचना बाप तो दे ही रहे हैं, लेकिन प्रकृती भी दे रही हैं, प्रकृती भी चलेंज कर रही हैं, तो समय के प्रमान आप लोग औरों को भी सूचना देते रहते हो, भाशनों में सब को कहते हो कि समय आ गया है, समय आ गया है, तो अपने को भी कहते हो या दूसरों को कहते हो, दूसरों को कहना तो सहज होता है ना, तो स् चैलेंज स्मृती में लाओ समय के प्रमान अपने पुरुशार्थ की गती क्या है बाप दादा एक बात पर अंदर ही अंदर मुस्कुराते रहते हैं किस बात पर मुस्कुराते हैं जानते हो एक तरफ मैजोरिटी बच्चे कभी कभी एक सेकंड ये सोचते हैं कि समय प्रमान पुरुशार्थ में तिवरता होनी चाहिए और दूसरे तरफ जब माया अपना प्रभाव डाल देती है तो दूसरे सेकंड ये सोचते हैं कि ये तो सब चलता ही है ये तो माहरतियों से भी परंप्रा चला आता है तो बाप ददा क्या करेंगे गुस्सा तो नहीं करेंगे न मुस्कुराएंगे और इसका विशेस कारण है कि समय प्रती समय पुरुशार्थ को बहुत सहज कर दिया है इजी कर लिया है सुभाव को इजी नहीं करते सुभाव में टाइट होते हैं और पुरुशार्थ में इजी हो जाते हैं फिर सोचते हैं सहज योग है न लेकिन जीवन में पुरुशार्थ में इजी रहना इसको सहज योग नहीं कहा जाता क्योंकि इजी रहने से शक्तियां मर्ज हो जाती है इमर्ज नहीं होती आप सभी अपने ब्राह्मन जीवन के आदी का समय याद करो उस समय कैसा पुरुशार्थ रहा इजी पुरुशार्थ रहा या अटेंशन वाला पुरुशार्थ रहा अटेंशन वाला रहा उमंगुत्सहा वाला रहा और अभी अलबेले पन के डनलब के तकिये और बिस्तर मिल गए हैं, साधनों ने अराम पसंद ज्यादा बना दिया है, तो अपने आधी के पुरुशार्थ, आधी की सेवा और आधी के उमंग उत्साह को चेक करो, क्या था? अराम पसंद थे? नहीं. और अभी थोड़ा-थोड़ा है, साधन सेवा के प्रती है, साधन स्व्यम को अराम पसंद बनाने के लिए नहीं है, तो अभी डनलप का तकिया और बिस्रा निकालो, पट्रानिया बनो, पट्राने बनो, भले पलंग पर सो, लेकिन सीती पट्रानी पट्राने की हो, देखो, आधी सेवा के समय में साधन नहीं थे, लेकिन साधना कितनी स्रेष्ट रही, जिस आधी की साधना ने ये सारी वृधी की है, तो साधना के बीज को विस्तार में छिपा नहीं दो, जब विस्तार होता है तो बीज छिप जाता है, तो साधना है बीज, साधन है विस्तार, तो साधना का बीज छिपने नहीं दो, अभी फिर से बीज को प्रत्यक्स करो, बाप प्रत्मान समें प्रत्मान विज़ादा ने इस सीजन में काम दिया था लेकिन किया नहीं। आपने के प्रत्मान अभी अपनी सेवा व सेवास्थानों की दिंचरिया बेहद के विराग्यवृति की बनाओ। अगर आपको इंचार्ज बेहन कहे नहीं आपकी तब्यद ठीक नहीं हैं दूसरे को करने दो तो करने देंगे उस समय बुखार वह सिर्दर्द कहां चला जाता है और जब सेवा कोई पसंद नहीं होगी तो क्या होगा सिर्दर्द भी आजाएगा तो पेट दर्द भी आजाएगा सुनाया है ना कि अगर बहाने बाजी में बुखार कहेंगी तो टीचर कहेंगी कि थर्मामिटर लगाओ लेकिन पेट दर्द और सिर्दर्द का थर्मामिटर तो है ही नहीं मूड ठीक नहीं होगा और कहेंगे कि पेट दर्द है तो ये अलबेलेपन के बहाने हैं बेहद की विराग्यवृती मर्ज हो गई है और बहाने बाजी इमर्ज हो गई है बाप ददा देख रहे थे कि सभी बच्चे बहुत सुनहे से मधुबन में पहुँच गए हैं तो सुनह दिखाया उसकी मुबारक हो बाप ददा को भी बच्चों की खुशी देख कर खुशी होती है लेकिन आगे क्या करना है सिर्फ मधुबन तक पहुँचना है यसने का सबूत दिखाने के लिए फरिस्से रूप में वतन में पहुँचना है क्या करना है मधुबन में प्रिस्ता ही देखें, बोल, चाल, रहन, सेहन, सब फरिस्सों का बन जाएं, और फरिस्से का अर्थ है ही डबल लाइट, तो दिंचरिया में लाइट नहीं बनना है, लेकिन संबंद संपर्क में, सिती में लाइट, तो लाइट बनना आता है कि बोज खीचता है, बाप सबूत देखना चाहते हैं, और जब संह का सबूत देंगे, तो आपको तालियां बजाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन माया भी ताली बजाएगी, वहा विजयी वहा, प्रकृती भी ताली बजाएगी, तो अभी कुछ परिवर्तन करो, अभी स्वियम को संह के साथ शक्ति शाली बनाओ, स्वियम के परिवर्तन में शक्ति रूप बनो, सहज योगी, सहज योगी करके अलबेलापन नहीं लाओ, बाप दादा देखते हैं कि स्वप्रती, चाहे सेवा प्रती, चाहे औरों के संबंध संपर्क प्रती, अलबेलापन ज्यादा आ गया है, ऐसे नहीं सोचो की सब चलता है, एक दो को कोपी नहीं करो, बाप को कोपी करो, दूसरों को देखने की आदत थोड़ी ज्यादा हो गई है, अपने को देखने में अलबेलापन आ गया है, बाप दादा ने सुनाया था कि नजदीक की नजर कमजोर हो गई है, और दूर की नजर त मुडली सुनी ये फल है हर सीजन का फल होता है न तो इस सीजन का फल बाप ददा को क्या भोग लगाएंगे भोग लगाते हो तो फल भी रखते हो न वो तो बाजार में मिल जाता है कोई बड़ी बात नहीं अब इस सीजन का फल क्या भेंट करेंगे या भोग लगाएंगे लगाना है या मुश्किल है तो देखेंगे कि नमबर वन भोग कहां से आता है वाइदा तो बहुत अच्छा करके जाते हो कभी भी ना नहीं करते हो हां ही करते हो खुश कर देते हो लेकिन अभी क्या करेंगे टीचर्स नमबर वन भोग लगाएंगी न सभी सेंटर्स का भोग देखेंगे प्रवरिती वाले भी भोग तो लगाते हो ना कि खुद ही खा जाते हो तो ये नहीं सोचना कि सिर्फ सेंटर्स वालों का काम है, सभी का काम है तो फर्मान बरदार का कदम प्रैक्टिकल में लाना है चोथा कदम है वफादार कभी भी मन से, बुद्धी से, संकल्प से बाप के बेवफा नहीं बनना वफदार का अर्थ ही है सदा एक बाप, दूसरा न कोई संकल्प में भी देहे देह के संबंध, देह के पदार्थ वदेह धारी व्यक्ति आकर्शित नहीं करे जैसे जब पती पतनी एकदो के वफदार बनते हैं तो स्वपन में भी अगर पर दूसरे की याद आ गई तो वफदार नहीं कहा जाता तो ब्रह्मा बाप को देखा संकल्प भी दूसरे के तरफ नहीं एक बाप सब कुछ है इसको कहा जाता है वफदार अगर पदार्थ की भी आकर्शन है, साधनों की भी आकर्शन है तो साधना खंडित हो जाती है वफदारी खंडित हो जाती है और खंडित कभी भी संपन पुज्य नहीं गाया जाता है तो चेक करो कि संकल्प में भी कोई आकर्शन बेवफा तो नहीं बना देती अगर जरा भी किसी के प्रति विशेस जुकाओ है, थोड़ा भी पर्सनल जुकाओ है, चाहे गुण के उपर, चाहे सेवा के उपर, चाहे अच्छे संसकारों के उपर भी अगर एक्स्ट्रा प्रभावित हैं, तो वफादार नहीं कहा जाएगा सबकी विशेसा, बेहद की विशेसा पराकरशित हैं, वो दूसरी बात है, लेकिन किसी विशेस व्यक्ति या व्यभव के उपर आकरशित हैं, तो वफादार की लिस्ट में खंडित गाया जाएगा तो चेक करो कि खंडित मूर्ती तो नहीं है, पुझे हैं, कहा एक्स्ट्रा लगाओ जुकाओ तो नहीं है, संकल्प मात्र भी जुकाओ नहीं, वाचा कर्मना की तो बात ही छोड़ो, लेकिन संकल्प मात्र भी है, तो खंडित की लिस्ट में आ जाएगे तो चेक करना आता है ना? अच्छा, चारों और के स्रहें का सबूत देने वाले, हर फर्मान को संकल्प भोल और कर्म मिलाने वाले, सदास्वियम को बाप समान सिंपल और सेंपल बनाने वाले, ब्रह्मा बाप के हर कदम पर कदम रखने वाले, ऐसे शक्ति शाली बाप समान द्रिड संकल्प धारी, सर्व बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, वर्दान साक्षीपन की सिती दवारा, हीरो पार्ट बजाने वाले सहज पुरुशार्थी भव साक्षीपन की सिती दवारा, हीरो पार्ट बजाने वाले सहज पुरुशार्थी भव साक्षीपन की सिती, ड्रामा के अंदर हीरो पार्ट बजाने में सहयोगी बनती है अगर साक्षीपन नहीं, तो हीरो पार्ट बजा नहीं सकते साक्षी पनर्थात देहे से न्यारे आत्मा मालिकपन की स्टेज पर सित रहे देहे से भी साक्षी मालिक इस देहे से कर्म कराने वाली ऐसी साक्षी सिती ही सहज पुरुशार्थ का अनुभव कराती है क्योंकि इस सिती में किसी भी प्रकार का विग्न या मुश्किलात नहीं आ सकती यह है मूल अभ्यास इस अभ्यास से लास्ट में विजयी बनेंगे स्लोगन फरिस्सा बनना है तो अपने सर्वरिस से एक प्रभू के साथ जोड लो वरिष्सा बनना है तो अपने सरवरिष से एक प्रभू के साथ जोड लो अच्छा ओम शान्ती अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्यानमोती इसके लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करें